मैं सबके लिए कह रहा हूँ सर।
श्री Sanjay Singh ji.
धन्यवाद उपसभापति महोदय। आपने इस महत्वपूर्ण प्रस्ताव पर जो वाइको जी के द्वारा लाया गया है उस पर मुझे बोलने का अवसर दिया। और मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तान में अगर आज की तारीख में कोई सरकार सबसे ज्यादा पीड़ित है केंद्र और राज्य की व्यवस्था में पारदर्शिता न होने के कारण, तो वो दिल्ली की सरकार है। और मैं इस बात को इसलिए कह रहा हूँ मान्यवर कि 2015 में दिल्ली के अंदर चुनाव हुआ और हिंदुस्तान की आजादी के बाद सबसे बड़े बहुमत से एक सरकार चुनकर आई, सड़सठ सीटें लेकर अरविंद केजरीवाल जी मुख्यमंत्री बनते हैं फरवरी 2015 में। और एक दूसरी पार्टी जिसको उस चुनाव में मात्र तीन सीट मिली, भारतीय जनता पार्टी, उसकी केंद्र में एनडीए की सरकार है, और उस सरकार ने मई 2015 में मान्यवर एक आदेश जारी किया और उसमें कहा ट्रांसफर और पोस्टिंग का सारा अधिकार होम मिनिस्ट्री के पास होगा, यानी केंद्र सरकार के पास होगा। ये इस देश के कौन से संघीय ढांचे को मजबूत करेगा, मुझे मैं आपके माध्यम से सरकार से पूछना चाहता हूँ। मान्यवर, इतना ही नहीं, यहीं पे बात नहीं रुकती। उसके दो महीने के बाद एसीबी, जो भ्रष्टाचार के मुद्दों पर कानून, जो भ्रष्टाचार के मामलों में कार्रवाई करने के लिए संस्था हमारे पास थी दिल्ली सरकार के पास, कॉमनवेल्थ गेम्स घोटाले में हमने 16 मामले दर्ज किए थे, वो दो महीने के बाद एसीबी भी केंद्र सरकार के पास ले ली गई। हमसे पूछा जाता है कॉमनवेल्थ गेम्स घोटाले में क्या किया, कॉमनवेल्थ गेम्स घोटाले में क्या किया। आज मैं आपके माध्यम से इस सरकार से पूछना चाहता हूँ, एक राज्य सरकार से आपने एसीबी छीन ली, आज तो वो भ्रष्टाचार के मामले में कार्रवाई करने वाली एजेंसी आपके पास है। साढ़े चार साल में आपने कॉमनवेल्थ गेम्स घोटाले में क्या किया, इसका विनम्रतापूर्वक उत्तर दे दीजिए। मैं आपके माध्यम से मान्यवर इस सरकार से पूछना चाहता हूँ, किस बात की दुश्मनी आप निभा रहे हैं दिल्ली सरकार से? केजरीवाल के हर काम में अड़चन डालना है, केजरीवाल जी के हर काम में विरोध करना है। चौदह चौदह बिल पास करके भेजा मान्यवर, जिसमें जन लोकपाल का भी बिल है, जिसमें जनता के हितों से तमाम जुड़े हुए बिल हैं, वो चौदह के चौदह बिल आज तक रोके गए, उसको पास नहीं करने दिया गया। हमसे कहा जाता है स्वास्थ्य की व्यवस्था ठीक करो, हम ठीक करने के लिए जुटते हैं, लेकिन हाँ किसी अधिकारी पे आप कार्रवाई नहीं कर सकते, सारी परफॉर्मेंस आपको देनी है। हमसे कहा जाता है ट्रैफिक ठीक करो, हम कहते हैं हम काम करना चाहते हैं, कहते हैं हाँ, लेकिन किसी अधिकारी पे आप कार्रवाई नहीं कर सकते। पानी की व्यवस्था ठीक करो, कर रहे हैं, लेकिन अधिकारी पे कार्रवाई नहीं कर सकते।
स्वास्थ्य पे का काम करो, शिक्षा पे काम करो, पानी पे काम करो, बिजली पे काम करो, ट्रैफिक पे काम करो, लेकिन किसी पे कार्रवाई नहीं कर सकते आप। ये कौन सी सरकार आप चलवा रहे हैं दिल्ली के अंदर? और क्यों? किस बात का, किस बात का हमें दंड दिया जा रहा है? इसलिए कि हमारी सड़सठ सीटें आ गई मान्यवर, इसलिए कि हमें इतना बड़ा बहुमत दिल्ली में मिल गया, इस बात की हमें सजा दी जा रही है। और इतना ही नहीं, आप रुके, आपने क्या किया? 25-25 विधायकों पे फर्जी मुकदमे लगा के जेल में डाल दिया, जिनको कोर्ट ने बाद में बरी कर दिया मान्यवर। 400 फाइलों की हमारी जांच कराई केजरीवाल सरकार से जुड़े हुए 400 फाइलों की, और उन 400 फाइलों में कोई भ्रष्टाचार नहीं निकला। मुख्यमंत्री के दफ्तर पे सीबीआई का छापा, शिक्षा मंत्री के घर पे सीबीआई का छापा, स्वास्थ्य मंत्री के घर पे सीबीआई का छापा, हमारे ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर के घर पे ईडी का छापा। ये सरकार आप चला रहे हैं? इतने दुर्भावना से आप काम कर रहे हैं एक सरकार के खिलाफ। एक मुख्यमंत्री, चुने हुए मुख्यमंत्री को अपने ही राज्य में मेट्रो के उद्घाटन में नहीं बुलाया जाता। यह है हमारे राज्य सरकार के प्रति सौतेला व्यवहार मान्यवर। यह हो रहा है इस देश के अंदर। कैसे फेडरल स्ट्रक्चर मजबूत होगा? कैसे हमारी वो संस्कृति जिसकी हम चर्चा करते हैं, विविधता में एकता, भारत की विशेषता, कहां से आएगी वो विशेषता मान्यवर? मैं आपके माध्यम से सरकार से बहुत पीड़ा के साथ पूछना चाहता हूं, क्या अपराध है हमारा? क्या दोष है हमारा? क्यों हमको आप काम नहीं करने दे रहे हैं? आप सारे राज्यों के अधिकार अपने पास रखना चाहते हैं। दिल्ली का कंट्रीब्यूशन टैक्स के मामले में मान्यवर डेढ़ लाख करोड़ रुपए दिल्ली राज्य केंद्र सरकार को टैक्स देता है, बदले में मात्र 325 करोड़ रुपए वापस हमको मिलता है। और ये एक साल से नहीं, 20 साल से हमें सिर्फ 325 करोड़ रुपए मिल रहा है। दिल्ली के अंदर हमारी एक सरकार चल रही है जिसमें एजुकेशन में अनुकरणीय काम किया, एयर कंडीशन कमरे बच्चों की पढ़ाई के लिए बनाए, टीचर्स को विदेशों में ट्रेनिंग करने के लिए हम भेजते हैं। आज दिल्ली का रिजल्ट सरकारी स्कूलों का प्राइवेट स्कूलों से 12 परसेंट बेहतर आया। और कभी-कभी आपके भी लोग प्रशंसा करते हैं। माननीय सभापति जी जब देश के मंत्री थे उन्होंने प्रशंसा की थी, कैसी है केजरीवाल की सरकार जो फ्लाईओवर के निर्माण में एस्टिमेटेड कॉस्ट से तिरालीस करोड़ कम में पुल बना देती है। तारीफ किया था मान्यवर, लेकिन फिर भी उसके लिए कोई काम नहीं। हमारे एजुकेशन सिस्टम की चर्चा पूरी दुनिया में हो रही है, हमारे मोहल्ला क्लिनिक की चर्चा अमेरिका में हो रही है। पहले लोग कहते थे अमेरिका से सीखो, अमेरिका से सीखो, आज अमेरिका वाला कह रहा है केजरीवाल के मॉडल से सीखो, देश की कैसी सरकार चलनी चाहिए, ये दिल्ली की सरकार से सीखो।
और इसी का खामियाजा हमें भुगतना पड़ता है। हमारे सारे अधिकार हमसे छीने जाते हैं। जीएसटी का कानून आप लेके आए, राज्यों का टैक्स आप लेंगे, उसके बाद राज्य इंतजार करेगा कटोरा लेके कब आप देंगे, कब आप देंगे। दो दो महीने से राज्यों के टैक्स के शेयर नहीं मिलते जीएसटी में। फिर आप मोटर व्हीकल एक्ट लेके आए, राज्यों के सरकार राज्यों के अधिकार अपने पास रखेंगे मोटर व्हीकल एक्ट में, हम उसमें कोई कार्रवाई नहीं कर सकते। फिर आप यूएपीए का कानून लेके आए, लॉ एंड ऑर्डर के मामले में यूएपीए कानून बना के आप राज्यों का अधिकार अपने पास रखेंगे। फिर आप डैम सेफ्टी बिल लेके आ रहे हैं, अब राज्यों के नदियों के अधिकार आप पूरी तरीके से आप अपने पास रखेंगे। ये कौन सी सरकार आप चलाना चाहते हैं मानव? राज्यपाल के जरिए, उपराज्यपाल के जरिए आप राज्यों की सरकार चलाना चाहते हैं मान्यवर? और मैं तो बड़ी विनम्रता पूर्वक पूछना चाहता हूं, मुझे जरा बताइए, आज Sanjay Singh आम आदमी पार्टी से जुड़े हुए हैं और कल को मान लीजिए केंद्र में आम आदमी पार्टी की सरकार बन जाए और राजनीति के किसी पद से मैं आज इस्तीफा दूं, कल मैं राज्यपाल हो जाता हूं, मैं निष्पक्ष हो गया। एक व्यक्ति एक पार्टी से तीन बार मुख्यमंत्री रह चुका है और उसको आपने राज्यपाल बना दिया, वो निष्पक्ष। एक व्यक्ति एक पार्टी का स्पीकर रह चुका है विधानसभा में या दूसरे पदों पे मंत्री रह चुका है, वो राजनीति से रिटायर हुआ, तुरंत आपने उसको राज्यपाल बना दिया, निष्पक्ष। एक व्यक्ति केंद्र सरकार में मंत्री रह चुके हैं, वो राजनीति छोड़ते हैं, तुरंत आपने उनको राज्यपाल बना दिया किसी राज्य का, वो निष्पक्ष। तो ये, ये राज्यपाल और उपराज्यपाल के पदों के जरिए आप राज्य सरकारों के अधिकारों का गला घोटने का काम कर रहे हैं। ये पद भी मेरे हिसाब से समाप्त होने चाहिए। जनता का पैसा बर्बाद किया जा रहा है राजभवन और उपराज्य राज्यपाल के भवनों के नाम पे।
धन्यवाद संजय धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद मान्यवर, आपने मुझे अपनी बात कहने का मौका दिया।
धन्यवाद। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।
श्री वी विजय।